जय हिंद दोस्तों, नमस्कार आप सभी का आपके अपने YouTube channel sapience academy पे बहुत बहुत स्वागत है। उम्मीद करता हूं कि आप सभी बहुत ही अच्छे होंगे, खुश होंगे, तंदुरुस्त होंगे और अपनी तैयारी एकदम ताबड़तोड़ तरीके से चल रही होगी। और इसी के लिए हमने स्टार्ट किया है थर्टी डेज थर्टी mock test वाला सीरीज। तो आप भी जुड़िए हमारे साथ और अपने दोस्तों को भी जोड़ना ना भूलें, ठीक है ना भाई। इसके लिए आपको बस अपने चैनल पे डेली नौ बजे विजिट करना है, ठीक है ना, मॉर्निंग में। आप गूगल प्ले स्टोर से हमारा एप्लीकेशन भी डाउनलोड कर सकते हैं, sapience Academy ऐप पर, बस sapience Academy लिखना है, पहले नंबर पे मिल जाएगा, ठीक है भाई। इसकी कोई फीस नहीं लगनी, बिल्कुल फ्री है। डेली एक mock test हम नौ बजे सुबह में सॉल्व कराएंगे आपको। आज जो हम कराने वाले हैं ssc CGL 27 अगस्त 2016 शिफ्ट फर्स्ट का क्वेश्चन। आज इस सेशन में, इस सीरीज में पूरे एक महीने तक जो कहानी चलने वाली है, इसमें हम किसी चैप्टर के बेसिक कॉन्सेप्ट को नहीं समझेंगे, लेकिन उससे ज्यादा इंपॉर्टेंट चीज समझने वाले हैं कि एग्जाम में किसी क्वेश्चन को किस हिसाब से टैकल करना है। एग्जाम में तीन लेवल के क्वेश्चन आते हैं, easy, moderate and difficult level. Easy सवाल तो हर कोई कर लेता है, मॉडरेट में कुछ लोगों को परेशानी होती है, डिफिकल्ट में तो भैया अधिकांश को परेशानी होती है। तो हम ये सीखेंगे कि अपने टाइम को मैनेज कैसे करें, कैसे कम टाइम में बेहतर कॉन्सेप्ट लगाएं ताकि हर सवाल सही भी हो और सारे सवाल अटेम्प्ट भी हो, तभी तो हम ज्यादा मार्क कर पाएंगे, ज्यादा मार्क्स स्कोर कर पाएंगे, ठीक है ना भाई। चलिए तो कहानी की शुरुआत करते हैं। ये बात ध्यान रखिएगा, ssc CGL 2016 27 अगस्त शिफ्ट फर्स्ट का क्वेश्चन डिस्कस करेंगे और सारे बेहतरीन सवाल हैं। मैंने जब इस क्वेश्चन को कलेक्ट कर रहा था, जब मैं तब देखा तो बड़ा ही मजा आया था, मुझे लगा कि शायद ये सेशन बहुत ही शानदार होने वाला है। पहला सवाल, your question is saying to you, if A and B together can do a job in 6 days and A alone can do that job in 9 days, then you will have to find in how many days B alone can finish that work. सवाल आपका कहता है यदि A तथा B किसी कार्य को एक साथ 6 दिन में कर सकता है और A अकेला उस कार्य को 9 दिन में करता है भाई, तो आप मुझे ये बताइए कि B अकेला उस काम को कितने दिन में करेगा, है ना भैया। B अकेला उस काम को कितने दिन में करेगा। और पूरे टाइम एंड वर्क में मैंने सिर्फ एक ही बात सिखाया आपसे कि भैया पूरा टाइम एंड वर्क खत्म हो जाएगा, सिर्फ मैं एक ही बात बोलता रहूंगा, बस एफिशिएंसी निकालना सीख जाओ, टाइम एंड वर्क में कुछ नहीं करवाऊंगा। और मैंने पढ़ाया भी है, सिर्फ एफिशिएंसी निकालना सिखाया है। भाई इस सवाल में क्या करना है, मैं यही बोलता था जब भी किसी का टाइम पूछे ना, आप बस उसकी एफिशिएंसी निकाल लो। भाई मेरे भाई ए तथा बी किसी कार्य को 6 दिन में कर सकते हैं, ए अकेला उसे 9 दिन में करता है। गिवन टाइम का एलसीएम टोटल वर्क यूनिट होता है, मतलब कि total work is 54 unit and the efficiency of A plus B is equal to 9 unit per day. Work done in 1 unit time is called the efficiency of that individual and efficiency of A is 6 unit per day.
What I taught you, if question is asking to us find the time taken by any individual to finish that work, then we first we will have to find the efficiency of that individual. Here question is asking us in what time B alone can finish that work. So our duty is we will have to find the efficiency of B. A plus B की एफिशिएंसी 9 यूनिट है और ए के अकेले की एफिशिएंसी 6 यूनिट है, मतलब कि इसमें बी की एफिशिएंसी भी छुपा हुआ है 3 यूनिट। और जब बी की एफिशिएंसी 3 यूनिट है, बी अगर तीन, एक दिन में 3 यूनिट काम करता है तो 54 यूनिट काम करने में इसको 18 दिन का समय लगेगा। अगर इस सवाल को मुझे समझाना नहीं होता, यहां तो अभी मैं समझाने के लिए खड़ा हूं ना, अगर इस सवाल को मुझे समझाना नहीं होता तो इतनी बातें नहीं होती। सिर्फ और सिर्फ पेन उठाने की जरूरत है, है ना भाई। उम्मीद है कि आपको समझ में आ गई होगी बात। अब ये देखिए कि इस सवाल को अगर मैं स्टूडेंट होता आपकी जगह, पहली बार एग्जाम दे रहा होता, है ना भाई, नया नया तैयारी किया होता, फिर भी अरे भैया ए प्लस बी किसी कार्य को 9 दिन में, सॉरी 6 दिन में करता है, है ना, ए अकेला उस काम को 9 दिन में करता है, total work 54 unit, total work 54 unit, इसका एफिशिएंसी 6 थी। अरे भाई इसमें तो ए बी के 3 यूनिट, 3 से चौवन अट्ठारह, अट्ठारह दिन से, है ना। तो ऐसे सवाल को सॉल्व करना वैसे ये इजी लेवल का क्वेश्चन है, है ना। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। The length of the two parallel sides of a trapezium are 16 meter and 20 meter, and the distance between these two sides is 10 meter. Then you will have to find the area of that trapezium in meter square. एक समलंब चतुर्भुज के, एक समलंब चतुर्भुज के दो समांतर भुजाओं की लंबाई दी गई है, एक की लंबाई 16 मीटर और दूसरे की लंबाई है 20 मीटर, और इन समांतर भुजाओं के बीच का जो बीच की जो दूरी है वो भी 10 मीटर गिवन है। और सवाल आपसे पूछता है कि भैया इस समलंब चतुर्भुज, इस समलंब चतुर्भुज का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। और आप जानते हैं कि किसी समलंब चतुर्भुज का क्षेत्रफल 1/2 गुणे में समांतर भुजाओं का योग गुणे में ऊंचाई होता है। As you know that the area of a trapezium is equal to half, area of a trapezium is equal to half of sum of the parallel sides multiply by height. 2 से 10 5 बार में कट जाएगा और 36 गुणे में 5 इसका आंसर होगा 180 मीटर स्क्वायर। 180 मीटर स्क्वायर। उम्मीद है कि ये बात समझ में आ रही होगी, है ना भाई। कितना आसान सवाल था। थर्ड क्वेश्चन देखिएगा, बड़ा ही शानदार जानदार जबरदस्त सवाल। अगर इसे किताबी तरीके से करेंगे तो शायद आप इसमें बहुत ज्यादा टाइम ले सकते हैं, लेकिन इसमें इतना टाइम लगने वाला नहीं है। तो मैं आपको दोनों तरीके से बताऊंगा, किताबी तरीका भी और अपने वाला तरीका कि हम इसे कैसे सॉल्व करेंगे, है ना भाई।
देखिए सवाल कहता है कि a discount series of 15%, 20% and 25%, then you will have to find the equivalent discount. 15%, 20% और 25% का तीन डिस्काउंट सीरीज दिया गया है और हमसे पूछता है एकल डिस्काउंट, एकल छूट क्या होगा। ए बाबू ध्यान से देखना, किताबों में कैसे करते थे, x percent plus Y percent minus X Y बटे में सौ, यही करते थे ना। इसका मतलब है कि पहले 15 और 20 का निकालेंगे, 15% प्लस 20% माइनस 15 गुणे में 20 बटे में 100, 20 से 100 पांच बार में कटेगा, 5 से 15 तीन बार में कटेगा, 35 माइनस 3 ये होगा 32%। अब इस 32 और इस 25% का इक्विवेलेंट डिस्काउंट निकालेंगे तो भैया यही तरीका फिर से लगाएंगे, है ना भाई। 32 प्लस 25 माइनस 32 प्लस 32% प्लस 25% माइनस 32 गुणे में 25 बटे में 100, 25 से 100 कटेगा चार बार में, 4 से 32 आठ बार में, सत्तावन माइनस आठ ये होगा उनचास परसेंट। ये बाबू आंसर तो आ गया, आंसर तो आ गया। क्या एग्जाम में इसी तरीके से करोगे? नहीं, इस तरीके से भी कम टाइम में ये सवाल हो सकता है, बस हमें करने का तजुर्बा चाहिए, है ना भाई। एग्जाम से पहले मेहनत करना पड़ेगा। क्या है? अच्छा एक बात बताइए, जब प्रॉफिट एंड लॉस जो भी मेरे विद्यार्थी मेरे से पढ़े होंगे, है ना भाई, तो उनको ये बात पता होगी कि डिस्काउंट के माध्यम से we can find the ratio of selling price and MRP. Am I right और wrong? By the help of discount we can find the ratio of selling price and MRP. So here we can write, we, we have here 15% discount, 20% discount and 25% discount. So we can write the fif-, uh, selling price and mark price. This will be 17 upon 20 multiply 4 upon 5, 25% से 3 upon 4. ये भैया हम विक्रय मूल्य और एमआरपी का रेशियो लिखें, जब 15% डिस्काउंट है तो 17 में बिकेगा, 20 एमआरपी रहेगा। काटने का तजुर्बा है तो काट दीजिए, सत्रह तिया इक्यावन बटे में बीस पंचे सौ। अभी भी मैं कह रहा हूं डिस्काउंट से हमने एसपी और एमआरपी का रेशियो लिखा है। ये सारी बातें सॉल्व करते वक्त आपको नहीं लिखना है, बस सॉल्व करना है। सत्रह तिया इक्यावन, बीस पंचे सौ, सौ रुपये एमआरपी था, इक्यावन रुपये में बेच दिया, कितने का डिस्काउंट दिया? 49 का डिस्काउंट दिया आपने, 49% आंसर। अब आप, आप जज कीजिए कि आपको कौन सा तरीका अपनाना है, एक्स वाई जेड वाला अपनाना है कि एडवांस मेथड अपनाना है, ठीक है ना। ऑब्वियसली इसमें बहुत कम टाइम लगेगा, ये पूरे पेज भर की कहानी एक लाइन में फिनिश हो रही है। अब ये बात आप एग्जाम में नोट थोड़ी करेंगे तो आपको सवाल में दिया गया होगा। देखिए इस सवाल को एग्जाम में अगर करना है तो ना तो ये डिस्काउंट वाली बात लिखनी है, ना ही ये वाली बात लिखनी है, ना ही ये नोट करना है, तो ये तो चार सेकेंड पांच सेकेंड का टाइम बचेगा। ये सेशन हमने इसीलिए तो रखा है ताकि हम आपको समझा सके कि एग्जाम में ये वाली गलती नहीं करनी। ये बेटा आप ये बताओ कि क्या आपको ये नोट करने की जरूरत है? आप सीधा लिख सकते हैं सत्रह बटे में बीस, चार बटे में पांच, तीन बटे में चार, चार से चार कट जाएगा, सत्रह तिया इक्यावन, बीस पंचे सौ, सौ का सामान यानी कि सौ एमआरपी इक्यावन में दे दिया, उनचास परसेंट का डिस्काउंट आया। उनचास परसेंट एक लाइन में बनने वाला सवाल है, है ना भाई, एक लाइन में बनने वाला सवाल है जो आपको रफ पेपर दिया जाएगा उस पे कहानी सिर्फ इतना ही लिखनी है, है ना भाई। चलिए कहानी को आगे बढ़ाते हैं। तो question is saying to rupees four ninety is divided into A B and C such that share of A is half of B and thrice that of C. चार सौ नब्बे रुपए को ए बी तथा सी में इस प्रकार से बांटा जाता है कि ए का शेयर बी के शेयर से आधा है और सी के शेयर का तीन गुना है, है ना भाई। तो चार सौ नब्बे रुपए को ए बी सी में इस प्रकार से बांटा जाता है कि ए का शेयर बी का तो आधा है, सी का तीन गुना है। मान लिया सी का शेयर, सी का शेयर एक यूनिट है, तो ए का शेयर तो सी का तीन गुना है, तो ए का तीन यूनिट हो जाएगा। ए का शेयर बी का आधा है, मतलब कि बी का शेयर छह यूनिट है। टोटल यूनिट दस रेशियो हो जाएगा। दस रेशियो की वैल्यू चार सौ नब्बे रुपया, तो एक रेशियो की वैल्यू कितना, उनचास रुपया। आपसे क्वेश्चन पूछा है कि ए का रेशियो बताइए। 49 multiply by 3, this will be 147, this will be 147। उम्मीद है कि बात समझ में आ रही होगी। मजेदार तरीके से आप सेशन को अगर एंजॉय कर रहे हैं और और इस वीडियो को आप कभी भी देख रहे हैं तो कृपया शेयर कर दीजिएगा अगर मजा आ जाए तो, ठीक है भाई। चलिए thank you हमारे साथ बने रहने के लिए। एक विक्रेता ने किसी वस्तु को 6% की हानि पे बेचा और जब उस वस्तु को इस विक्रय मूल्य से चौसठ रुपए ज्यादा में बेचता है ना, उसको 10% का प्रॉफिट हो जाता है। मान लीजिए कि ये कोई व्यक्ति है अपने किसी आर्टिकल को बेच रहा है, उस वक्त उसको 6% का लॉस हो रहा है, माइनस का साइन दिखाता है कि लॉस हो रहा है। और जैसे ही इस सेलिंग प्राइस से चौसठ रुपया उसको ज्यादा मिला ना, अब जिस कीमत पे बेच रहा है उसको 10% का प्रॉफिट हो रहा है। दोनों सेलिंग प्राइस के बीच में डिफरेंस कितने का है, 64 का। दोनों प्रॉफिट के बीच में डिफरेंस कितने का है, 10 माइनस माइनस में 6, 16% का। ए बाबू 16 से 64 चार बार में कट जाएगा, ये percentage का दो जीरो जाके इसके बगल में लग जाएगा। कॉस्ट प्राइस कितना आया, 400। कॉस्ट प्राइस कितना आया, 400। अब कोई बच्चा सोचेगा सर जी इस 16% से काट दिए 400 को, बेटा एक बार प्रॉफिट लॉस का बस मेरा ना पहला लेक्चर देख लेना आप, प्रॉफिट एंड लॉस का इंट्रोडक्शन वीडियो, उसी में कहानी फिनिश हो जाएगी।
और ये डिट्टो शीट का क्वेश्चन है, जो मैं यहाँ करवाया हूं ना वही क्वेश्चन है, ठीक है ना भैया। चलिए कहानी को आगे बढ़ाते हैं, ध्यान दीजिएगा। ये सवाल कीजिए, थोड़ा मैं पानी पी लेता हूं, है ना भाई, खुद से सॉल्व करने की कोशिश कीजिए। There are 1400 students in a school, 25% of those were spectacles, है ना भाई, and two by seven of two by seven of those wearing spectacles are boys. How many girls in the school wear spectacles? एक स्कूल में टोटल विद्यार्थी 1400 है, उसमें से 25% विद्यार्थी चश्मा लगाते हैं, मतलब कि 1400 का 1/4 लोग चश्मा लगाते हैं, और चश्मा लगाने वालों में से 2/7 लोग लड़के हैं, तो लड़कियों की संख्या क्या है? 7 में से 2 अगर लड़के हैं तो लड़कियों की संख्या हो जाएगी 5/7। और यही हमसे पूछा गया है, एक विद्यालय में टोटल विद्यार्थियों की संख्या 1400 है, 1400 का 25% लोग चश्मा लगाते हैं, मतलब कि इतने लोग चश्मा लगाते हैं, इतने लोगों में से 2/7 लोग तो लड़के हैं, मतलब कि 5/7 लड़कियां हैं। काटने का तजुर्बा है तो 7 से 14 200 बार में कटेगा, 4 से 250 बार में 50 गुणे में 5 250 होगा, मतलब कि 250 बालिकाएं उस विद्यालय में ऐसी हैं जो चश्मा लगाती हैं। ठीक ना भाई, उम्मीद है कि बात समझ में आ रही होगी। चलिए कहानी को आगे बढ़ाते हैं। एक आदमी धारा के प्रतिकूल दिशा में, एक आदमी धारा के प्रतिकूल दिशा में 12 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से गति करता है, यानी कि नाव चलाता है, और धारा के अनुकूल दिशा में 18 किलोमीटर प्रति गति से, प्रति घंटे की गति से। तो आपसे सवाल पूछा जाता है कि शांत जल में, शांत जल में उसकी गति क्या होगी? भैया बस दोनों का एवरेज निकाल दो, मतलब कि 15 किलोमीटर प्रति घंटा। अब मैं आपसे पहले ही बताया था कि इस सेशन में हम आपको बेसिक कॉन्सेप्ट सिखाने नहीं आए हैं, बस ये बताने आए हैं कि सवाल को कैसे सॉल्व करना है, कैसे टैकल करना है। ठीक है ना भाई, उम्मीद है कि यहां तक बात समझ में आ रही होगी। सबसे शानदार जानदार सवाल अलजेब्रा से है, अलजेब्रा से है ये सवाल। क्वेश्चन कहता है A B equal to twenty one and A plus B का whole square A minus B का whole square is equal to twenty five by four. और इस सवाल को सॉल्व करना है आपको। बहुत से विद्यार्थी वैल्यू पुटिंग लगाएंगे, बहुत से विद्यार्थी वैल्यू पुटिंग लगाने लग गए होंगे, लेकिन बेटा आप यहाँ पे थोड़ा सा फेल कर जाओगे अगर वैल्यू पुटिंग किए तो। बाबू 95% क्वेश्चन पे आपका दबदबा रहेगा अगर बहुत मन से पढ़े तो। बाकी के 5% क्वेश्चन कुछ कह नहीं सकते कि आपके बस में है कि आपके बस से बाहर का है। तो 95% पे भी अगर आप अपना दबदबा 100% बना रखे हो तो बाकी के 5% भी आपसे हो ही जाता है, ठीक है ना भाई। इस सवाल को करने के लिए कंपोनेंडो डिविडेंडो एक कॉन्सेप्ट होता है जिसको अलजेब्रा में हम पढ़ाए हैं और पढ़ाएंगे फिर से, तो वहां पे इस चीज को बेह-, बेहतरीन तरीके से बहुत डिटेल में समझेंगे। उम्मीद है कि आप में से बहुत से बच्चे को आता भी होगा। कंपोनेंडो डिविडेंडो का मतलब होता है इस रेशियो को एक बार दोनों को प्लस करेंगे, एक बार दोनों रेशियो को प्लस करेंगे और एक बार दोनों रेशियो को माइनस करते हैं। एक बार दोनों रेशियो को प्लस करते हैं और एक बार दोनों रेशियो को माइनस करते हैं। और अगर ऐसा करते हैं तो क्यों करते हैं, ये बात समझने के लिए इंतजार कीजिए अलजेब्रा पढ़ना है, ठीक है ना बाबू। क्योंकि यहाँ अगर मैं सारी चीजों को बिल्कुल बेसिक से शुरू करूं तो फिर ये लेक्चर खींचेगा चौबीस घंटे का, है ना भाई। बेटा ए प्लस बी का whole square plus A minus B का होल स्क्वायर जब आप इसे सॉल्व करेंगे तो टू का ए टू कॉमन आ जाएगा, A square plus B square होगा, ठीक है बाबू। और ए प्लस बी का whole square minus A minus B का होल स्क्वायर जब आप सॉल्व करेंगे तो फोर ए बी आएगा, ठीक है ना भाई। <coughs> ट्वेंटी नाइन अपॉन ट्वेंटी वन आएगा। ये बाबू ध्यान समझना, टू से फोर टू टाइम्स में कट जाएगा, टू से फोर टू टाइम्स में कट जाएगा। अब बेटा ए बी के जगह पे क्या लिख सकते हैं, ट्वेंटी वन लिख सकते हैं बाबू। ए बी के जगह पे ट्वेंटी वन, ट्वेंटी वन से ट्वेंटी वन कट जाएगा। ये टू इधर जाके क्रॉस मल्टीप्लाई कर देगा, मतलब कि हमें मिला A square plus B square equal to fifty eight मिला। हमें क्या मिला, A square plus B square equal to fifty eight मिला। और हमसे सवाल पूछा है कि A square plus B square plus three A B का वैल्यू बताइए। तो A square plus B square तो फिफ्टी एट मिल गया, अब plus three multiply A B की वैल्यू क्या है ट्वेंटी वन, तो fifty eight plus twenty one sixty three होगा और ये हमारा आंसर वन ट्वेंटी वन आ जाएगा। उम्मीद है कि ये बात समझ में आई होगी और ये सवाल ऐसे ही होगा, ठीक ना। ये थर्ड लेवल वाला क्वेश्चन है, ठीक है भाई। वैसे कठिन तो नहीं है, थोड़ा टाइम टेकिंग था, है ना भाई। अलजेब्रा में तो ज्यादातर सवाल वैल्यू पुटिंग से हो जाते हैं, ठीक भाई। ध्यान समझिएगा, क्वेश्चन कहता है d to the power s plus t divided by d to the power s। बेटा बेस सेम है तो s तो कट जाएगा, बचेगा हमारे पास d to the power t divided by d to the power t, ये भी कट जाएगा। हमारा आंसर क्या आया, वन आया। हमारा आंसर क्या आया, वन आया। बात समझ पा रहे हैं भैया? बेस अगर सेम रहता ना, जैसे हमारे पास सवाल है d to the power s plus t है, ठीक है, और divided by d to the power t, ठीक, अब पूरे कंप्लीट का डिवाइड है फिर d to the power t से, ध्यान समझना, जब बेस से, और बोर्ड मास हमने बचपन में पढ़ा होगा, बोर्ड मास में सबसे पहला काम हम ब्रैकेट के अंदर का करते हैं, ठीक है ना भाई। तो जब हमें बेस सेम दिखता है ना, जब हमें बेस सेम दिखता है तो हमें पावर घट जाता है, मतलब कि इसमें से एस घट जाएगा तो बचेगा क्या, D to the power T divided by D to power T, ये कट के फिर वन ही आएगा। उम्मीद है कि बात समझ रहे हैं। एक त्रिभुज के तीनों कोणों का संभावित मान क्या होगा? ये भैया त्रिभुज के तीनों कोणों का योग 180 डिग्री होता है, तो क्या होगा, 50 60 70, 50 60 70, ठीक है ना भाई। चलिए, बहुत ही शानदार सवाल, बिल्कुल आसान सा सवाल है, पढ़ने में शायद कठिन लग रहा हो लेकिन कोई बड़ा तोप चीज नहीं है। क्वेश्चन कहता है B D and C are the two medians of a triangle ABC, B D and C are the two medians of a triangle ABC intersect at O. ये भैया मीडियन है, मीडियन किसी ट्रायंगल के वर्टेक्स से सामने वाले साइड के मिड पॉइंट पे मिलने वाली लाइन को मीडियन कहते हैं। और जब मीडियन इंटरसेक्ट करती है तो मीडियन अपने इंटरसेक्शन पॉइंट के बाद ये जो दो हिस्सा होता है इसको वन इस टू टू में, वन इस टू टू में इंटरसेक्ट करती है, ठीक है भैया, ध्यान दीजिएगा। ये एक रेशियो दो में इसको बांटती है और सवाल में ईओ की वैल्यू गिवन है सात, एक रेशियो की वैल्यू सात है तो हमसे पूरे ईसी की वैल्यू पूछा है। ईसी एक रेशियो प्लस दो रेशियो, तीन रेशियो की वैल्यू कितना होगा, इक्कीस सेंटीमीटर। ईओ की वैल्यू गिवन है भैया, ईओ की वैल्यू गिवन है सात सेंटीमीटर, ईओ की वैल्यू गिवन है सात सेंटीमीटर। ये बिल्कुल आसान सा सवाल है। <coughs> हम जानते हैं कि जब मीडियन एक दूसरे को इंटरसेक्ट करता है ना तो इंटरसेक्शन पॉइंट को सेंट्रोइड कहते हैं। इंटरसेक्शन पॉइंट को सेंट्रोइड और सेंट्रोइड मीडियन को ना वन इस टू टू के रेशियो में बांटता है और एक इस, एक रेशियो की वैल्यू सात सेंटीमीटर है तो पूरे ईसी की वैल्यू कितनी, तीन रेशियो की वैल्यू ट्वेंटी वन सेंटीमीटर किधर गया। ये आपका आंसर है, ठीक है भाई, ये आपका आंसर है। उम्मीद है कि बात समझ में आ रही होगी, ठीक है ना। चलिए कहानी को देखते हैं। बड़ा ही शानदार जानदार सवाल। Sec square theta plus tan square theta is equal to root three. Then you will have to find the value of sec to the power four, sec to the power four theta plus tan to the power, sorry, minus tan to the power four theta. ए बेटा एक बात बताओ मेरे बाबू, मेरे भैया एक बात बताओ, ए के पावर फोर माइनस बी के पावर फोर क्या लिख सकते हैं? ए के पावर फोर माइनस बी के पावर फोर क्या लिख सकते हैं? A square plus B square into A square minus B square, ये लिख सकते हैं। तभी तो होगा भाई ए स्क्वायर का स्क्वायर माइनस बी स्क्वायर का स्क्वायर, है ना भाई? बात समझ पा रहे हैं? उम्मीद है कि बात समझ रहे होंगे। तो क्या मैं यहां ये नहीं लिख सकता sec square theta Sec square theta plus tan square theta into sec square theta minus tan square theta. लिखने में कोई तकलीफ है? और यही sec square theta sec square theta का square minus tan square theta का स्क्वायर हो जाएगा। बेटा आपको समझा रहा हूं इसलिए टाइम लग रहा है, वरना कहानी कब की खत्म हो गई। Sec square theta plus tan square theta की वैल्यू गिवन है रूट थ्री, और sec square theta minus tan square theta होता है वन, तो root three multiply one root three होगा आंसर, है ना भैया। Root three multiply one root three होगा आंसर। इस सवाल में क्या आपको टाइम लगने वाला है? <clears throat> इस सवाल में क्या आपको टाइम लगेगा? बिल्कुल नहीं लगाना है। चलिए आइए देखिए सवाल क्या कहते हैं। छह अंकों की सबसे बड़ी पूर्ण वर्ग संख्या ज्ञात कीजिए। The largest the the greatest perfect square number of six digit is क्या होगा? सबसे पहले तो छह अंकों की सबसे बड़ी संख्या लिख लीजिए। इस सवाल का करने का ये तरीका है। सबसे पहले छह अंकों की बड़ी संख्या लिख लीजिए और दाएं साइड से जोड़ा लगा लीजिए। ये वो विद्यार्थी भी ध्यान से देखेंगे जिसको भाग विधि से वर्गमूल निकालने यानी कि डिवीजन मेथड से स्क्वायर रूट निकालने नहीं आता है। नाइन नाइन जा एट्टी वन है भाई, नौ में से एक घटेगा तो आठ, नौ में से आठ घटेगा तो एक। ऊपर से डिवाइड में तो सिर्फ एक डिजिट उतारते हैं, लेकिन स्क्वायर रूट में दो डिजिट उतारते हैं। भैया ये क्या हो जाएगा? ये एटीन हो जाएगा। एटीन के बगल में क्या रखें तो मैक्सिमम चांस है नाइन रखेंगे। नाइन नाइन जाए एट्टी वन, नाइन एट जाए seventy two, eight zero nine <coughs> seven zero one, आठ नौ एक, ऊपर से आएगा डबल नाइन, ये होगा नाइन्टी एट। ठीक है बेटा, ध्यान देना मेरे भाई। नाइन से फिर से कर देंगे, नाइन नाइन जाए एट्टी वन, एक कहाँ घूम रहे हो, नाइन नाइन जाए एट्टी वन, नाइन एट जा seventy two eight zero, nine nine जा एट्टी वन एट नाइन, और क्या गया, हाँ अरे नाइन नाइन जा एट्टी वन एट, हाँ ठीक है ठीक है ठीक है, नौ आठ सत्रह, ठीक। नौ में से घटा आठ, नौ अट्ठारह में से नौ गया नौ, नौ उन्नीस में से अट्ठारह में से आठ में से सात गया, ठीक ठीक है भाई, ध्यान देना। छह अंकों की वह सबसे बड़ी संख्या ज्ञात कीजिए जो परफेक्ट स्क्वायर है। भैया ये तो परफेक्ट स्क्वायर नहीं है, लेकिन इसमें से अगर इतना घटा दें तो परफेक्ट स्क्वायर हो जाएगा। नौ में से आठ घटेगा तो क्या होगा एक, नौ में से नौ घटेगा तो क्या होगा जीरो, नौ में से नौ घटेगा तो क्या होगा जीरो, नौ में से कितने तीन डिजिट है, नौ में से एक घटेगा तो आठ बचेगा निन्यानवे, निन्यानवे आठ डबल जीरो एक, निन्यानवे आठ डबल जीरो एक आपका आंसर है। एक आध मिनट लगभग इस सवाल में लगेगा ही लगेगा। निन्यानवे आठ डबल जीरो एक इस सवाल का आंसर है।
50 लड़कों की एक कक्षा में the average height of 30 boys out of a class of 50, the average height of 30 boys out of a class of 50 is 160 and <coughs> the average height of the remaining boys is 165 centimetre, the average height of the whole class. ये बाबू ध्यान से समझना इस सवाल को दो तरीके से, एक जो सामान्य तरीका जो सब विद्यार्थी करेगा। आपसे सवाल में कहता है 30 बच्चों का औसत ऊंचाई 160 है, बाकी बचे हुए 20 बच्चों की औसत ऊंचाई 165 है। तो आपसे सवाल पूछता है कि कुल पूरे क्लास का औसत ऊंचाई, तो इन दोनों का योग और 50 से डिवाइड करोगे, यही करते हो ना। Sum of the total observation divided by the number of observation. भैया 30 मल्टीप्लाई 160 this will be 4800 और ये हो जाएगा 3300। ठीक है भैया, ध्यान दीजिए, बटे में 50 कितना आएगा, आठ तीन ग्यारह, चार तीन सात एक आठ, यही होगा ना, डबल जीरो, एक जीरो से एक जीरो कट जाएगा, यानी कि सिंपल सी बात है 50 से 100 काट दो दो बार में एक सौ बासठ। टोटल विद्यार्थी का औसत जो होगा एक सौ बासठ। मैं आपको बताऊं इस सवाल को कैसे कर सकते हैं। भैया 30 स्टूडेंट का एवरेज कितना है 160, यानी कि सभी विद्यार्थियों का एवरेज 160 160 है। बाकी बचे हुए विद्यार्थियों का एवरेज कितना है 165। ये बेटा पूछता है आपसे कि सभी विद्यार्थियों का औसत, औसत का मतलब होता है कि सबके पास बराबर बराबर हो। तो भैया इस 20 के पास तो कुछ ज्यादा है, इस 20 को हम ऐसे लिख सकते हैं 160 प्लस में 5, 160 तो अब इस 20 के पास रहेगा ही, बाकी जो एक्स्ट्रा है 20 के पास 5 5, मतलब कि 20 गुणे में 5 टोटल 100। इस 100 को 50 लोगों में बांट दो, दो दो, सबके पास दो दो एक्स्ट्रा बढ़ जाएगा एक सौ बासठ। ये थोड़ा सा एडवांस थिंकिंग है, थोड़ा सा एडवांस थिंकिंग है, इसके लिए आप एवरेज पढ़िए हमसे। बहुत ही शानदार सवाल, क्वेश्चन कहता है A minus B equal to two, A cube minus B cube बराबर छब्बीस, तो ए प्लस बी का होल स्क्वायर है। बताइए भैया, आप जानते हैं ए माइनस बी का होल क्यूब का फॉर्मूला क्या होता है? नहीं जानते होंगे, मुझे उम्मीद है कि जानते भी होंगे। A cube minus B cube minus three A B into A minus B है भाई, यही होता है ना, A cube minus B cube minus three A B into A minus B. A minus B के जगह पे टू का क्यूब कर दीजिए, A cube minus B cube के जगह पे छब्बीस लगा दीजिए, थ्री ए बी और ए माइनस बी के जगह पे टू लगा दीजिए, दो का क्यूब आठ, छब्बीस, अब माइनस का सिक्स ए बी, ये बेटा माइनस का सिक्स ए बी इधर आ जाएगा, यानी कि प्लस का सिक्स ए बी बराबर छब्बीस में से आठ घटेगा, छब्बीस में से आठ घटेगा तो कितना होगा, अट्ठारह होगा। और ए बी भैया छह से अट्ठारह तीन बार में कट जाएगा, है ना भाई, मतलब कि ए बी की वैल्यू कितनी, तीन।
ए बी की वैल्यू कितनी? तीन। अब हमसे पूछा है कि ए प्लस बी का होल स्क्वायर बताइए। ए बाबू ए प्लस बी के होल स्क्वायर बराबर हम लिख सकते हैं ए माइनस बी का होल स्क्वायर अब प्लस का four A B, A minus B का होल स्क्वायर प्लस का फोर ए बी लिख सकते हैं भैया। तो ए माइनस बी का होल स्क्वायर कितना होगा? टू का स्क्वायर अब प्लस फोर मल्टीप्लाई में ए बी क्या थ्री, चार प्लस बारह, चार प्लस बारह सोलह होगा। ए प्लस बी का होल स्क्वायर कितना आया? ए प्लस बी का होल स्क्वायर कितना आया? सिक्सटीन। ए प्लस बी का होल स्क्वायर कितना आया? सिक्सटीन। उम्मीद है कि बात समझ में आ गई होगी। इस सवाल को वैल्यू पुटिंग से भी आप कर सकते हैं अगर अंडरस्टैंडिंग थोड़ा एडवांस लेवल का हो तो। अगर अंडरस्टैंडिंग थोड़े से एडवांस लेवल का हो तो आप वैल्यू पुटिंग से भी कर सकते हैं। कैसे? अगर अलजेब्रा आपने बहुत अच्छी तरह से पढ़ा हो तभी हो जाएगा, वरना आप फंस सकते हैं। ए बी की वैल्यू सबसे छोटी वैल्यू रखने की कोशिश करो, क्या रखें? तीन और एक रखें, है ना भाई। थ्री माइनस वन तो टू हो जाएगा, लेकिन यहाँ पे भी सेटिस्फाई होना चाहिए, यहाँ पे भी सेटिस्फाई होना चाहिए। थ्री का क्यूब सत्ताईस माइनस एक छब्बीस, सेटिस्फाई हो गया तो चुपचाप से लगा दो तीन प्लस एक चार का स्क्वायर सोलह। डायरेक्ट यहाँ से भी दो चार सेकंड में कर सकते थे, लेकिन ये वही बच्चा कर पाएगा जो अलजेब्रा को, या तो जो बहुत गवार होगा अलजेब्रा में, या तो जो अलजेब्रा में बहुत गंवार टाइप का स्टूडेंट हो, या जो बहुत बढ़िया लेवल का स्टूडेंट होगा, वही कर पाएगा। ठीक है भैया, उम्मीद है कि बात समझ में आ रही होगी। हाँ। चलिए ध्यान दीजिएगा, क्वेश्चन है अलजेब्रा का बहुत फेमस पैटर्न है, बहुत फेमस पैटर्न है। X plus y plus z equal to nine है, x plus y plus z equal to nine है, किधर गया? X minus फोर का cube whole cube, y minus two का whole cube, z minus three का whole cube, minus three x minus four into y minus z into z minus three. देखते ही बच्चे लगा देंगे जीरो आंसर। ऐसा इसलिए होता है, यदि a plus b plus c, a plus b plus c equal to zero है, a plus b plus c equal to zero है, तो a cube plus b cube plus c cube बराबर थ्री ए बी सी होगा। यानी कि यहाँ पे प्लस का थ्री ए बी सी रखें और माइनस का थ्री ए बी सी कट के जीरो हो जाएगा। और जिस बच्चे को बाउंस कर रहा हो आके अलजेब्रा पढ़िए यूट्यूब पे। उम्मीद है कि बात समझ में आ रही होगी। ये भाई हम बस ये बता रहे हैं कि सवाल को कैसे आप सॉल्व करेंगे।
त्रिभुज एबीसी के तीन मीडियन हैं, ट्रायंगल एबीसी के तीन मीडियन है। मीडियन का मतलब वर्टेक्स से सामने वाली साइड के मिड पॉइंट को मिलाने वाली लाइन, वर्टेक्स से सामने वाली साइड के मिड पॉइंट को मिलाने वाली लाइन मीडियन कहलाता है। एक मीडियन एडी है, दूसरा मीडियन बीई है, तीसरा मीडियन सीएफ है। ध्यान देना, एक मीडियन एडी बी सीएफ, तीन मीडियन है। आपसे सवाल पूछता है कि ट्रायंगल सी और ये मीडियन लोग जो है ना जी पे इंटरसेक्ट करता है अपने आप को, मीडियन लोग जी पे इंटरसेक्ट करता है। आपसे क्वेश्चन पूछा है ट्रायंगल सी जी ई का क्षेत्रफल, सी जी ई का क्षेत्रफल, ये इस वाले ट्रायंगल का क्षेत्रफल, इस वाले का, इस वाले का क्षेत्रफल पूछ रहा है आपसे। टोटल ट्रायंगल का क्षेत्रफल, टोटल ट्रायंगल का कंप्लीट ट्रायंगल का एरिया 36 है, 36 बाई 6 हो जाएगा 6 सेंटीमीटर स्क्वायर इसका आंसर, 6 सेंटीमीटर स्क्वायर। अब ऐसा क्यों होगा, ध्यान दीजिएगा बेटा, एक बात ध्यान समझना बाबू, ये जो ट्रायंगल है ना तीन बराबर हिस्सों में बट जाता है, इसका जो एरिया है तीन बराबर हिस्सों में बट जाता है, तीन बराबर हिस्सों में बट जाता है, इसका जो एरिया है ना तीन बराबर हिस्सों में बट जाता है। 36 को अगर मैं तीन में बांटूं तो ये पूरा 12 12 12। और देखिए आपसे मैं बोलता हूं कि ट्रायंगल का <clears throat> ये मिड पॉइंट है, मतलब इस ट्रायंगल को दो बराबर बराबर हिस्सों में बांटेगा, ऐसे छह छह सब होता है। और ज्यादा डिटेल में ज्योमेट्री पढ़ने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और अपने दोस्तों को भी जोड़िए, ठीक है ना भाई, फिर बिल्कुल डिटेल में पढ़ेंगे। ध्यान से देखिएगा, एक वृत्त की जीवा, ये भी अच्छा सवाल है बहुत ही, ये इसको कह सकते हैं थोड़ा सा मॉडरेट लेवल कह सकते हैं। एक वृत्त की जीवा उसके त्रिज्या के बराबर है। The chord of a circle is equal to its radius, the chord of a circle is equal to its radius, any chord is drawn in the circle, the chord of a circle is equal to its radius. Here is a center, this is radius, this is radius. The chord of a circle is equal to a radius. A tangent is drawn to the circle at an extreme extremity of the chord. Chord के एक्सट्रीमिटी से, यानी कि एक ऐसा टेंजेंट ड्रॉ करना है जो कॉर्ड को टच करते हुए जाए, एक ऐसा टेंजेंट ड्रॉ करना है जो कॉर्ड के एक बाहरी छोर को, जीवा के बाहरी छोर को टच करते हुए जाए, ठीक है ना भाई। उम्मीद है कि बात समझ में आ रही है। आपसे सवाल ये पूछता है कि ये जो कॉर्ड है, ये कॉर्ड, ये कॉर्ड और ये टेंजेंट, ये जो टेंजेंट है इस कॉर्ड के साथ कितने डिग्री का एंगल बना रहा है, जो टेंजेंट है कॉर्ड के साथ कितने डिग्री का एंगल बना रहा है। अगर थोड़ी बहुत बात ध्यान में हो तो सर्कल के सेंटर से कॉर्ड पे आने वाला जो रेडियस होता है, सर्कल के सेंटर से कॉर्ड पे आने वाला जो रेडियस होता है कॉर्ड के टेंजेंट के साथ, माफ कीजिएगा, सर्कल के सेंटर से टेंजेंट पे आने वाली लाइन, सर्कल के सेंटर से टेंजेंट को टच करने वाला जो रेडियस होता है वह रेडियस टेंजेंट के साथ टोटल 90 डिग्री का एंगल बनाएगा।
टोटल 90 डिग्री का एंगल बनाएगा। और ध्यान सुनिए, ये जो कॉर्ड है रेडियस के बराबर है, रेडियस रेडियस बराबर, ये कॉर्ड भी बराबर, तो सारे एंगल 60 60 के हो जाएंगे, सारे एंगल 60 60 के हो जाएंगे इस ट्रायंगल में। हम जानते हैं कि ये पूरा एंगल 90 है, तो ये कितना बचेगा, ये 30 डिग्री का होगा, ये 30 डिग्री का होगा। फिर से समझ लीजिए, सवाल कहता है कि एक सर्कल में एक कॉर्ड इस सर्कल के रेडियस के बराबर है, इस सर्कल के रेडियस के बराबर है, एक कॉर्ड इस सर्कल के रेडियस के बराबर है। ग्रीन पेन से जो मैं चला रहा हूं ये रेडियस है, रेडियस रेडियस, और कॉर्ड की लंबाई भी इस रेडियस के बराबर है, तो ये भी बराबर हो जाएगा। और एक ऐसा टेंजेंट ड्रॉ करना है जो कॉर्ड के एक्सट्रीमिटी को टच करे, इस जीवा के बाहरी छोर को टच करते हुए एक स्पर्श रेखा खींचना है, मतलब कि एक टेंजेंट ड्रॉ करना है। बेटा अगर ये इक्विलेटरल ट्रायंगल है तो सारे एंगल 60 60 के बन जाएंगे, सारे एंगल 60 60 के बनेंगे। उम्मीद है कि आप समझ पा रहे होंगे। हमसे सवाल पूछा है कि ये जो कॉर्ड है इस टेंजेंट के साथ कितने डिग्री का एंगल बना रहा है। हम भली भांति जानते हैं कि सर्कल के सेंटर से, सर्कल के सेंटर से टेंजेंट के पॉइंट ऑफ कांटेक्ट तक खींची गई लाइन इस टेंजेंट के साथ 90 डिग्री का एंगल बनाता है। सर्कल के सेंटर से पॉइंट ऑफ कांटेक्ट टेंजेंट तक खींची गई लाइन ये 90 डिग्री का एंगल। और जब इतना 60 है तो बाकी बचा हुआ कितना, 30 डिग्री। उम्मीद है कि ये बात समझ में आ गई होगी, उम्मीद है कि ये बात समझ में आ रही होगी, ठीक ना भैया, समझ पा रहे हो जी? बिल्कुल। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, ट्वेंटी नाइन, सॉरी नाइनटीन। भैया हिंदी में एक जगह पे टाइपिंग मिस्टेक है, ध्यान दीजिएगा। क्वेश्चन कहता है pi sine theta equal to one and pi cos theta equal to one, मतलब कि साइन थीटा की वैल्यू और कॉस थीटा की वैल्यू वन है। Pi sine theta, pi sine theta equal to one, one और pi cos theta equal to भी वन है, तो पाई कॉस थीटा भी साइन थीटा के बराबर, ये पाई पाई कट जाएगा। और साइन थीटा और कॉस थीटा आपस में बराबर तभी होता है जब थीटा की वैल्यू 45 डिग्री हो। <clears throat> साइन थीटा और कॉस थीटा आपस में बराबर तभी होता है जब थीटा की वैल्यू 45 डिग्री हो। तो आपसे इस सवाल का आंसर पूछा जा रहा है कि root three tan two by three theta plus one, theta की वैल्यू 45 पे ही दोनों बराबर होगा, प्लस वन, ठीक है ना भैया, ये ब्रैकेट अलग है इस वन से, ठीक है। तो ये कितना हो जाएगा, root three tan tan thirty degree अब plus one, root three multiply tan thirty की value one by root three plus one, ये one one root three root three cut जाएगा, वन प्लस वन दो आंसर आएगा इसका, दो इस सवाल का आंसर होगा।
समझ गए भाई? तो इतनी बातें लिखनी नहीं है, जब आपके समझ में ऐसी आ जाएगा कि ध्यान से समझिएगा, पाई साइन थीटा बराबर में वन, पाई कॉस थीटा बराबर में वन, तो साइन थीटा और कॉस थीटा की वैल्यू बराबर है। साइन थीटा और कॉस थीटा तभी बराबर होगा, साइन थीटा और कॉस थीटा तभी बराबर होगा जब थीटा की वैल्यू 45 डिग्री हो। आपसे सवाल में पूछा है root three tan into two by three theta, theta के जगह पे जैसे ही आप 45 रखेंगे तो एक कट के पंद्रह दूनी में तीस आ जाएगा। टेन थर्टी की वैल्यू होता है one by root three, one by root three multiply root three cut जाएंगे, यहां से आएगा वन प्लस वन, आंसर आपका होगा टू। उम्मीद है कि बात समझ पा रहे होंगे भाई। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, दस प्रतिशत प्रति वर्ष, दस प्रतिशत प्रति वर्ष ब्याज की दर से आपको डिफरेंस निकालना है तीन साल के चक्रवृद्धि ब्याज और साधारण ब्याज का। दस प्रतिशत प्रति वर्ष तीन वर्ष के लिए किसी राशि का साधारण और चक्रवृद्धि चक्रवर्ती चक्रवृद्धि होता है, पता नहीं क्या लिख देते हैं साहब, चक्रवृद्धि होता है, चक्रवृद्धि ब्याज के बीच का अंतर तिरानवे रुपया है। ए बाबू ध्यान से देखिए, सीआई और एसआई का जो डिफरेंस है बेटा नाइन्टी थ्री रुपीज है। सीआई और एसआई का जो डिफरेंस है कितना है, नाइन्टी थ्री रुपीज है। सीआई और एसआई का डिफरेंस नाइन्टी थ्री है, रेट ऑफ इंटरेस्ट टेन परसेंट है। <clears throat> तो बहुत से बच्चे अजीब अजीब तरीके से करेंगे, लेकिन आपको सिर्फ इतना ध्यान रखना है कि सीआई में क्या होता है, बढ़ी हुई वैल्यू पे परसेंट इंटरेस्ट लगता जाता है। मतलब कि एक साल ग्यारह बटे दस हो जाएगा तो अगली साल फिर इस पे दस परसेंट बढ़ेगा, मतलब कि ग्यारह बटे दस, फिर अगली साल बढ़ी हुई वैल्यू पे बढ़ेगा ग्यारह बटे दस। जब इसको देखोगे तो तेरह सौ इकतीस बटे में एक हजार, यानी कि अगर हजार रुपया प्रिंसिपल है तो उसका जो फाइनल अमाउंट आएगा थर्टीन हंड्रेड थर्टी वन, मतलब कि तीन सौ इकतीस, तीन सौ इकतीस रुपया ब्याज मिलेगा, चक्रवृद्धि ब्याज कितने पे, हजार रुपया पे, मल्टीप्लाई बाई हंड्रेड, दो जीरो से जो दो जीरो, यानी कि तैंतीस दशमलव एक प्रतिशत, तैंतीस दशमलव में एक प्रतिशत आपका क्या आएगा, टोटल कंपाउंड इंटरेस्ट आएगा तीन साल में। हो सकता है ये बात किसी बच्चे को अगर बाउंस कर रहा हो तो भैया कंपाउंड इंटरेस्ट पढ़िए हमसे, है ना भाई, कंपाउंड इंटरेस्ट आप हमसे पढ़िए। तो तीन साल में कंपाउंड इंटरेस्ट टोटल कितना आया, थर्टी थ्री पॉइंट वन परसेंट, और सिंपल इंटरेस्ट तो भैया सेम रहता है, दस परसेंट दस परसेंट दस परसेंट, तीस परसेंट आएगा। उम्मीद है कि बात समझ में आ रही होगी भैया। तो थ्री पॉइंट वन परसेंट की वैल्यू नाइन्टी थ्री है, है ना भाई। 3.1% की वैल्यू 93 है, तो 31 percentage का दो जीरो, एक डेसिमल का जीरो, 93। भैया 31 की वैल्यू 93 है, मतलब कि तीन बार में कट जाएगा, तो 1000 की वैल्यू कितना, तीन हजार से गुणा कर देंगे, मतलब कि 3000 प्रिंसिपल अमाउंट था, 3000 प्रिंसिपल अमाउंट था। आपसे यही पूछा गया है कि राशि क्या है, व्हाट इज दैट सम, <clears throat> वह राशि क्या है। उम्मीद है कि बात समझ में आ रही होगी, ठीक है ना भाई। अगर आप कंपाउंड इंटरेस्ट नहीं पढ़े हैं तो हमारे चैनल पे आइए, पढ़िए इस चीज को, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 21। बहुत ही शानदार हाइट एंड डिस्टेंस ट्रिगोनोमेट्री के, देखो ट्रिगो के दो, दो तीन सवाल, दो तीन सवाल आपको दिख गया है ना भाई। एक ध्वज स्तंभ पर रखे ध्वज के शीर्ष और 30 मीटर की दूरी से उन्नयन कोण, सुनिए। The angles of elevation of top and bottom of a flag kept on a flag, flag post from 30 meter distance. ये भैया एक फ्लैग पोस्ट है, ये फ्लैग पोस्ट है और ये वाला जो है फ्लैग है। <clears throat> ध्यान समझिएगा, ये डिस्टेंस जो है 30 मीटर का है। यहां से एंगल ऑफ एलिवेशन, यहां से एंगल ऑफ एलिवेशन, एलिवेशन इसके टॉप का, इसके बॉटम का और इसके टॉप का, एंगल ऑफ एलिवेशन इसके बॉटम और टॉप का अलग-अलग है। बॉटम का 30 डिग्री है और टॉप का, टॉप का 45 डिग्री, बॉटम का 30 डिग्री, टॉप का 45 डिग्री। बेटा सबसे पहले बड़े वाले ट्रायंगल की बात करूं मैं, बड़े वाले ट्रायंगल की बात करूं तो ये पूरा पूरा 1 रेशियो का हो जाएगा, नीचे वाला 1 रेशियो का। एग्जाम में सॉल्व करने का तरीका बता रहा हूं। छोटे वाले की बात करूं तो ये 1 और ये रूट थ्री हो जाएगा, है ना भाई, ये रूट थ्री होगा। रूट थ्री की वैल्यू 30 मीटर, तो 1 रेशियो की वैल्यू कितना, तो ये रूट थ्री तो ये 1, यानी कि ये भी रूट थ्री हो जाएगा, और इतना 1 है तो रूट थ्री माइनस वन। हो सकता है बच्चा रूट, रूट थ्री और 1 में कंफ्यूज हो, हो सकते हैं आप लोग रूट थ्री और 1 में कंफ्यूज हो, तो हाइट एंड डिस्टेंस बहुत बेहतरीन तरीके से पढ़ना होगा। इसके लिए आपको निखिल सर का यूट्यूब चैनल ज्वाइन करना होगा। आप हमारे साथ जुड़िए, इन सभी डाउट्स को हम क्लियर करेंगे। सबसे पहले बड़े वाले ट्रायंगल की मैं बात करूं, सबसे पहले बड़े वाले ट्रायंगल की बात की जाए तो भैया 45 डिग्री बन रहा है, यानी कि ये पूरा रेशियो 1 में जाएगा, 1 में। टेन फोर्टी फाइव की वैल्यू 1 होता है, यानी कि परपेंडिकुलर और बेस दोनों 1 होगा, ठीक है। अगर सिर्फ इतने की बात करूं, इस छोटू से ट्रायंगल, इस छोटू से ट्रायंगल की बात करूं रूट थ्री है, टेन रूट थ्री की वैल्यू परपेंडिकुलर वन और ये रूट थ्री आता है, सॉरी थर्टी डिग्री की वैल्यू। बेटा ये पूरा वन है तो ये पूरा रूट थ्री आ गया, मतलब कि ये वन तो ये भी वन, मतलब कि ये पूरा वन हो जाए, पूरा अंडर रूट थ्री होगा। और इतनी वैल्यू वन है तो ये वैल्यू क्या होगा, रूट थ्री माइनस वन। और यही हमारा फ्लैग है, यही हमारा फ्लैग है। फ्लैग की हाइट हमसे पूछा जा रहा है, फ्लैग की हाइट हमसे पूछा जा रहा है, ठीक है ना भाई। तो बेटा रूट थ्री की वैल्यू थर्टी मीटर, तो वन की वैल्यू कितना हो जाएगा, थर्टी अपॉन में रूट थ्री, मतलब कि टेन रूट थ्री कितना होगा, टेन रूट थ्री। तो यहाँ पे आपसे सवाल कहता है कि रूट थ्री की वैल्यू one point seven three two रखना है। ध्यान से देखिएगा, रूट थ्री माइनस वन है, रूट थ्री माइनस वन यानी कि one point seven three two minus seventeen point three रखना है, सेवनटीन पॉइंट थ्री रखना है भाई। सवाल कहाँ गड़बड़ है भाई, ओ हो हो, हम्म, हम्म, हम्म। क्वेश्चन तो गलत नहीं हो गया। Root three minus one ten root three तो सेवनटीन पॉइंट थ्री टू। अच्छा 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 अच्छा, ठीक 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 है भैया, ठीक है ठीक है ठीक। ध्यान दीजिएगा भैया, ये वैल्यू कितनी है, root three minus one, one की वैल्यू कितनी है, टेन रूट थ्री, वन की वैल्यू कितनी है, टेन रूट थ्री। ये टोटल रेशियो कितना था, वन, टोटल रेशियो वन, ये वाला वन, पूरा कंप्लीट वाला, पूरा कंप्लीट वाला वन की वैल्यू कितनी है, थर्टी, पूरे कंप्लीट वाले वन की वैल्यू कितनी है, thirty minus ten root three, thirty minus seventeen point three two, ये हो जाएगा twelve point six eight centimetre, twelve point six eight centimetre, centimetre metre जो भी है, बात को समझिएगा ध्यान से। हो सकता है अब देखिए एक मिनट के लिए मैं भी कंफ्यूज हो गया है ना भाई, एक मिनट के लिए मैं भी कंफ्यूज हो गया था, सवाल को फिर से समझ लीजिए, कोई बड़ा तोप चीज़ नहीं है लेकिन थोड़ी सी दिक्कत होती है, ध्यान से देखना। एक फ्लैग स्पॉट है, है ना भाई, इसके ऊपर फ्लैग पोस्ट है एक, इसके ऊपर एक फ्लैग लगा हुआ है। यहाँ से 30 मीटर के डिस्टेंस पे इस फ्लैग के बॉटम पॉइंट का एलिवेशन एंगल 30 डिग्री है, इस टॉप पॉइंट का एलिवेशन एंगल 45 डिग्री है।
बड़े वाले ट्रायंगल की जब मैं बात करूं, जब बड़े वाले ट्रायंगल की मैं बात करूं तो भैया 45 है तो ये पूरा ए मान लेता हूं मैं, पूरा ए, तो ये भी पूरा ए हो जाएगा, ठीक है ना। और इसकी डिस्टेंस गिवन है थर्टी, थर्टी मीटर, क्या गिवन है, 30 मीटर, ठीक है भैया। अच्छा, अब छोटे वाले ट्रायंगल की बात करूं तो ये 1 और ये पूरा रूट थ्री, कितना, रूट थ्री। भैया जब रूट थ्री की वैल्यू 30 मीटर है तो 1 की वैल्यू कितना, तो टेन रूट थ्री हो जाएगा। 30 से रूट थ्री से डिवाइड करें, टेन रूट थ्री, इस 1 की वैल्यू टेन रूट थ्री है और इस पूरे ए की वैल्यू कितना है, 30 मीटर। पूरे ए की वैल्यू तो 30 माइनस टेन रूट थ्री होगा ना फ्लैग की हाइट, तो 30 माइनस टेन मल्टीप्लाई में रूट थ्री की वैल्यू 1.732 है, तो 30 माइनस ये 17.32 आ जाएगा, 12.68 होगा। ठीक है भाई, उम्मीद है कि बात समझ में आ रही होगी। ये है हमारे सवाल का आंसर, ठीक है ना भैया। चलिए ध्यान दीजिएगा, ध्यान समझिए। मात्र तीन, अ, चार क्वेश्चन अगला जो है बार ग्राफ पे है। बहुत ही शानदार सवाल। अक्सर हम बार ग्राफ को इजी में ले लेते हैं, अक्सर हम बार ग्राफ को ज्यादा आसान समझ लेते हैं, लेकिन यही कहानी गड़बड़ कर देती है। Study the following bar diagram carefully, study the following bar diagram carefully and answer the questions. The bar graph given below shows the foreign exchange reserve of a country in million US dollar from 1991। इस सवाल को थोड़ा सा छोटा कर दें भैया, ध्यान से देखना। हम्म, फ्रॉम 1990, 1991, 1992 टू 1998, 1999, उन्नीस सौ इक्यानवे बिरानवे से लेके उन्नीस सौ अट्ठानवे निन्यानवे तक का किसी देश के फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व, यानी कि किसी देश में विदेशी मुद्रा कितनी है, उस बात को दिखाया गया है यूएस मिलियन डॉलर में, ठीक है ना। <clears throat> सवाल कहता है कि find the ratio of the number of years in which the foreign exchange reserve are above the average reserves to the to those in which the reserves are below the average reserve. सवाल कहता है कि भैया उन वर्षों की संख्या, उन वर्षों, उन वर्षों का अनुपात ज्ञात कीजिए जिसका फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व इन रिजर्व के एवरेज रिजर्व से ज्यादा हो और इनके एवरेज रिजर्व से कम हो। यानी कि सवाल कहने का मतलब यह है, उन वर्षों का अनुपात ज्ञात कीजिए जिनमें, जिन जिन वर्षों में जो फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व है <clears throat> वह इन रिजर्व के औसत से ज्यादा हो और औसत से कम वाले उन वर्षों का एवरेज ज्ञात कीजिए। हो सकता है आपको कैमरे में ना दिख रहा हो, यहाँ पे टू सिक्स फोर जीरो है, यहाँ पे थ्री सेवन टू जीरो है, यहाँ पे टू फाइव टू जीरो है, यहाँ पे थ्री थ्री सिक्स जीरो है, यहाँ पे थ्री वन टू जीरो है, यहाँ पे फोर थ्री टू जीरो है, यहाँ पे फाइव जीरो फोर जीरो है, यहाँ पे थ्री वन टू जीरो है। बात को समझिएगा। अब एवरेज कैसे निकालेंगे, तो भैया two six four zero, three seven two zero इन सबको ऐड कर लो। Two six four zero, three seven two zero, भैया ये तो करना ही पड़ेगा। आप देखो ना इसका वेटेज, इससे चार क्वेश्चन है, एक भी चैप्टर ऐसा नहीं है पूरे मैथमेटिक्स में जिससे चार क्वेश्चन आ जाए। तो और बच्चे और हम सभी क्या करते हैं, <clears throat> स्टेटिस्टिक्स को यानी कि इसी को ग्राफ वाले को हल्के में लेके छोड़ देते हैं। आप इसका वेटेज देखो, thirty three six zero, three one two zero, four three two zero, five zero four zero, three one two zero, आठ वर्ष हैं, इन सब का ऐड करो, जीरो आएगा। चार दो छः दो आठ छः चौदह दो सोलह दो अट्ठारह चार बाईस दो छब्बीस, एक बार करेक्ट कर लूँ, चार दो छः दो आठ दो दस छः सोलह चार बीस चार, अरे भैया माफ़ करना, बताओ अगर मैं दोबारा नहीं करता तो ये भाई क्या नहीं हो रहा, चौबीस होगा, दो चार छः चार दस छः सोलह आठ चौबीस, ठीक है भैया आप ठीक है। छः दो आठ सात पंद्रह पाँच बीस तीन तेईस एक चौबीस तीन सत्ताईस एक अट्ठाईस है ना भाई, तीन तीन छः एक सात तीन दस पाँच पंद्रह सात बाईस छः अट्ठाईस, ठीक है। दो दो चार तीन सात दो नौ तीन बारह तीन पंद्रह चार उन्नीस पाँच चौबीस तीन सत्ताईस, सत्ताईस हजार आठ सौ चालीस आया। लेकिन एक कुल टोटल सम है, एवरेज के लिए हमें एट से डिवाइड करना पड़ेगा। एट थ्री जा ट्वेंटी फोर, एट थ्री जा ट्वेंटी फोर, एट फोर जा थर्टी टू, एट एट जा sixty four, three four eight zero. जो हमारा एवरेज आया भैया three four eight zero, three four eight zero हमारा एवरेज है, थ्री फोर एट जीरो हमारा एवरेज है। एवरेज से कितने ऐसे वर्ष हैं जिसका फॉरेन रिजर्व कम है, कितने ऐसे वर्ष हैं जिसका फॉरेन रिजर्व एवरेज से कम है, एक, एक दो, आ, थ्री फोर एट जीरो तीन, थ्री फोर एट जीरो चार पाँच, है ना भाई।
सवाल आपसे कहता है कि उन वर्षों की संख्या ज्ञात कीजिए, उन वर्षों की संख्या ज्ञात कीजिए जिसका रिजर्व एवरेज रिजर्व से ज्यादा हो, जिसका रिजर्व एवरेज रिजर्व से <clears throat> एवरेज रिजर्व से ज्यादा हो और जिसका रिजर्व एवरेज रिजर्व से कम है। कम वालों की संख्या पाँच है या ज्यादा वालों की संख्या गिन लिए होते तीन है, है ना भैया। तीन अनुपात पांच इस सवाल का आंसर होगा, तीन अनुपात पांच इस सवाल का आंसर होगा। और ऐसा नहीं कि एवरेज निकालने में टाइम लगा है तो सिर्फ आप ही को लगा है, अधिकांश बच्चे को लगेगा। देखिएगा ध्यान से, सवाल कहता है कि the foreign exchange reserve in 1996 to 1997 were approximately what percent of the average foreign exchange reserve over the period under review। यानी कि जो एवरेज रिजर्व आया है, जो एवरेज रिजर्व आया है छियानवे सत्तानवे का रिजर्व, छियानवे सत्तानवे का रिजर्व उसका कितना परसेंट है? तो छियानवे सत्तानवे का रिजर्व है four three two zero. Average reserve कितना आया है? एवरेज रिजर्व आया है three four eight zero. Average reserve आया है थ्री फोर एट जीरो। कितना परसेंट है? तो दो जीरो से मल्टीप्लाई कर दोगे, जीरो से जीरो। अब सुनिए, अप्रोक्सीमेटली बोला है, कितना बोला है? अप्रोक्सीमेटली मतलब कि लगभग में। आप एक काम कीजिए, 348 से 432 को डिवाइड करने लग जाइए, छोटे छोटे में डिवाइड मत कीजिए, आपसे लगभग में आंसर पूछा है 432। ये भैया एक बार में जाओगे 348, 12 में से 8 घटेगा 4 और 12 में से 4 घटेगा 8, कहानी खत्म। एक जीरो है ही, 840, ज़्यादा ज़्यादा दो बार लगाओगे, अब आगे करने की जरूरत नहीं है, ज़्यादा ज़्यादा दो बार लगाओगे, आगे करने की जरूरत नहीं है। 124% आंसर है आपका, 124% आंसर है। उम्मीद है कि बात समझ में आ रही होगी। एक बार और सवाल को समझ लीजिए। सवाल कहता है कि the foreign exchange reserve in 1996 और 1997 is what percent of the average reserve. ठीक है ना, एवरेज रिजर्व का कितना परसेंट है? तो 124%। वर्ष सत्तानवे अट्ठानवे में वर्ष तिरानवे चौरानवे की अपेक्षा फॉरेन रिजर्व एक्सचेंज रिजर्व में कितने प्रतिशत अधिक बढ़ोतरी हुई है? सत्तानवे अट्ठानवे किधर गया? वर्ष सत्तानवे अट्ठानवे, ध्यान दीजिएगा, 1997 टू 1998 ये रहा पचास चालीस, 1997 टू 1998 पचास चालीस और तिरानवे चौरानवे, तिरानवे चौरानवे पच्चीस बीस, भैया पच्चीस बीस, तिरानवे चौरानवे से सत्तानवे अंठानवे में इंक्रीजमेंट रेट क्या रहा? तो भैया कितना बढ़ रहा है? पच्चीस बीस, सौ परसेंट का इंक्रीजमेंट है। कितने का इंक्रीजमेंट है? सौ परसेंट का इंक्रीजमेंट है, सौ परसेंट का इंक्रीजमेंट है भाई। उम्मीद है कि बात समझ में आ गई होगी। लास्ट का क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर पच्चीस, लास्ट का क्वेश्चन भाई, क्वेश्चन नंबर पच्चीस, ठीक है भैया, ध्यान से देखिएगा।
सवाल कहता है ratio of the sum of foreign exchange during the years 1991, 1992, 1992, 93, 1994, यानी कि 1991, सॉरी हाँ 1991, 1992, 26 40, 1992 से 3, 37 20 और 3 4 25 20, पचानवे छियानवे, पंचानवे छियानवे, इकतीस बीस, छियानवे सत्तानवे, छियानवे सत्तानवे, तैतालीस बीस और सत्तानवे अट्ठानवे, पचास चालीस। इनके योग का औसत पूछ रहा है, इनके सम का एवरेज रेशियो पूछ रहा है, इनके सम का रेशियो पूछ रहा है भैया। तो क्या होगा, छः सात तेरह पाँच अट्ठारह तीन तीन छः दो आठ, यहाँ से तो आया अट्ठासी अस्सी रेशियो, इनका है आठ तीन एक चार पाँच तीन आठ चार बारह, बारह चार सौ अस्सी आया। अब इनको काटेंगे भाई, इनको काटेंगे भैया, ध्यान से देखना। तो सुनिए ध्यान से दीजिएगा, ये दो से कट जाएगा, चार से कटेगा दो सौ बीस बार में, जीरो जीरो काट दो, चार से दो सौ बाईस बार में, चार से कटेगा चार तीन बारह। अब सुनिए भाई, ये दो से भी कट रहा है, तीन से भी कट रहा है, दो से भी कट रहा है, तीन से भी कट रहा है, तो डायरेक्ट हम छह से क्यों ना काट दें, डायरेक्ट हम इसको छह से क्यों ना काट दें, तो छह तिया अट्ठारह, छह सत्ते बयालीस, सैंतीस रेशियो छह पंचे तीस, छह चौक चौबीस, सैंतीस रेशियो फिफ्टी फोर, थर्टी सेवन रेशियो फिफ्टी, अरे रे रे रे, ये जो काटा था हमने टू होगा, ठीक है ना भैया। हाँ कितने से काटे, फोर, फोर थ्री जा, ये थ्री हंड्रेड ट्वेल्व है, फोर से जब इसको डिवाइड करोगे three hundred twelve, thirty seven ratio fifty two आएगा इसका आंसर, थर्टी सेवन रेशियो फिफ्टी टू आएगा भाई। उम्मीद है कि बात समझ में आ रही होगी। टोटल हमने पच्चीस के पच्चीस क्वेश्चन डिस्कस कर लिए हैं। ये एक कहानी थी सत्ताईस दिसंबर, सत्ताईस दिसंबर, सत्ताईस अगस्त दो हज़ार सोलह शिफ्ट फर्स्ट का क्वेश्चन था। सत्ताईस अगस्त दो हज़ार सोलह शिफ्ट फर्स्ट के पच्चीस के पच्चीस क्वेश्चन डिस्कस कर लिए हम। उम्मीद है कि आप सभी के समझ में आई होगी कहानी की किस तरह से सवाल में, एग्जाम में सवाल को टैकल करना है, किस हिसाब से मेंटेन करना है अपने टाइम को। हमें भैया समझाना था, इसलिए हमें पूरे एक घंटे का समय लगभग लग गया, लेकिन आपको इतना टाइम नहीं लेना है, आपको बस सवाल सॉल्व करते चलना है। मिलेंगे फिर नेक्स्ट लेक्चर में कल सुबह नौ बजे, तब तक आप अपना ख्याल रखिएगा। जय हिंद, जय Bharat, thank you so much.